देखी दोस्तों मैंने आपको एक वीडियो बनाया था कट ओफ के उपर जिसमें मैंने आपको सेफ जोन बताया था लेकिन कुछ हमारे साथियों को उसको समझने में प्रॉबलम हुई तो इसलिए मैंने उस वीडियो को रिमूब करके आपको एक साफ सुपरा वीडियो जिसे आपको सेफ जोन का नहीं बलकि आपको जो लास्ट कट ओफ आपको जाएगा उसके बारे में मैं बात करोगा तो कि वहां पर मैंने जो बताया वह आप समझनी पाए आप सीदे-सीदे बात की हलाकी तो आइए इस वीडियो को में सुरू करता हूँ और आपको इसे कॉइंट वाइज मैं आपको बताऊंगा कि कितना कट ओफ हमारा जो है टीजीटी 2021 का साथ अगस्त का जाम है उसका जाने की उमीद है तो आएए चलते हैं वीडियो की और सुरुवात करते हैं और यदि मैंने किसी की भावनाओं को ठेस को चाहिए दोस्तों तो मैं चमा प्रारती हू हलाकि मेरा कोई ऐसा मकसद नहीं है मकसद बस इतना है कि जो अपने एक्सपीरियंस हैं उनसे मैं आपको सही तो उस वीडियो में मैंने जो कट ओफ बताया था वो सेफ जोन वाला कट ओफ बताया था कि कितने नंबर पर आप 100% एक सीट आपको मिल जाएगी यहाँ पर हम एक पोस्ट की बाब कर लेते हैं इंग्लिश में नंबर ओफ पोस्ट जो हैं दोस्तो वह बालक वर्ग में जो हैं 1587 पोस्ट हैं दोस्तो 1587 पोस्ट हैं जो अपने आपने एक बड़ी पोस्ट हैं कम पोस्ट नहीं है बहुत पोस्ट होती हैं दोस्तों 1587 आप देखेंगे कि इस पोस्ट हैं वो कम मिलेंगी और उसके बाद भी काफ़ी अच्छे लोगों ने सेलेक्शन उसमें लिये हैं इसमें अगर हम डिवाइडेशन की बात करें तो जनरल में 913 सीट हैं टोस्ट हैं बालक वर्ग में 144항 243 हैं शैसी में 226 हैं और एस Kelvin में 36 क करें और Exc conta में 996 पोस्ट है एक सो 13 पोस्ट जनरल में और अपी सी में 40 और सके बाद 77 सीट हैं और यहicorn जो पोस्ट है दोस्ट है पोस्ट की बात करें बालक वर्ग में इतनी पोस्ट हैं तो ये 1587 पोस्ट कम नहीं होती हैं दोस्तों बहुत पोस्ट हैं अगर हम इंपोर्डेट क्रीम क्रीम वाले बच्चे भी निकाल ले जो बहुत ही समझ लिए कि 125 में से 110, 115, 120 कोश्टन करके आएंगे तो दोस्तों उनकी संख्या मैगजिमम और मैगजिमम आपको बता दो तीन से साड़े तीन सो स्टूडेंट ऐसी संख्या होती है तो आएए आगे बात करते हैं दोस्तों पूरा पॉइंट आपको समझाऊुगा अब देखिए दोस्तों दूसरा इंपॉर्डनीट फैक्ट ओर मैंने आपसे कहा था कि ढिपेंट करता है एक्जाम के ओपर तो दोस्तों यह एक्जाम तो आभरेज इसको कहा जाएगा क्योंकि average exam में जो questions होते हैं वो three, तीन category के होते हैं लेकिन इस exam में मैं कहूंगा कि सीधे-सीधे दो ही category के इसमें questions हैं एक questions हैं दोस्तों easy question और एक questions हैं जो बिलकुल भी पड़े हुए नहीं है चोखा देने वाले questions है तो ऐसे questions कितने हैं इस पूरे paper में जो analysis करने के बाद मैं discuss पर पहुंचा हूं दोस्तों कि अगर कोई विप्पी कितना भी वो पड़े मेनत करे अगर वो ये exam देगा तो उसके 15 से 20 questions ऐसे उसको चोखा देंगे जो उसको लगेगा कि यार ये हमने नहीं पड़े हैं तो 15 से 20 questions जो है अच्छी study के मैं मानता हूं पूरे paper में बहुत अच्छी study में वो आते हैं high standard के वो question कहीं जा सकते हैं तो ऐसा paper आना अपने आप में एक अलग चीज है कि 15 से 20 question अच्छे standard के और बाकी सारे एक ही category के यानि easy आप उनको कह सकते हैं अब बात करते हैं दोस्तों हम cut off की तो इस अदार पर देखिए दोस्तों 125 question में से 100 plus question करना दोनों बातों को बड़े अच्छे से समझेगा क्योंकि आप सायद समझ नहीं पाए और आपने बहुत सारे कमेंट किये उसी बज़े से मैंने यह दूसरा वीडियो आपके लिए बनाया है दिखिए 125 में से 100 question ठीक करना अपने आप में एक बड़ी बात होती है बहुत सारे विद्वान एक्जाम देते हैं उसके बाद भी आठ से 10 question 5 से 7 question का ratio तो उनका रहता है जो गलत हो जाते हैं पढ़ने में mistake हो जाती है not को नहीं पढ़ पाते हैं ऐसे questions होते हैं अब हम बात करेंगे cut-off की cut-off कितना जाता है तो मैं आपको सच बता दूब 125 में से 100 question करना दोस्तों 98 question करना 95 question करना यह अपने आप में बड़ी चीज़ है तो average question अगर आप ठीक करके आए हैं और आपने tough questions को attempt किया है और उनमें से यदि आपके कुछ सही होते हैं दोस्तों तो निशित रूप से आप seat पालेंगे और बिल्कुल आप इस बात का विश्वास रखिए कि यह दुवारा से वीडियो बनाने का मकसद के वह लेकी है कि आ इससे पहले वीडियो में मैंने आपको maximum कितना जाने पर आप 100% एक seat के हगतार हैं वो मैंने आपको बताया था लेकिन वो चीज़ें आपको समझ में नहीं आई तो इसलिए हम इस वीडियो में बात करते हैं तो आई हम category wise हम बात करेंगे कितना cut off किस category में जाने की पुरी में 125 questions में से अगर हम 15 questions को अलग करते हैं दोस्तों तो देखिए जैसा कि मैंने आपको बताया 1587 post हैं दोस्तों और उसके बाद अगर हम बात करें कि बहुत अच्छे student, brilliant student exam में पहुँच गए तो उनकी जो संख्या है दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया 200 या 300 की संख्या उनकी होती है उससे ज़्यादा नहीं होता है इस बात पर आप में पिस्वास कीजिएगा बिल्कु सच बात मैं आपको बता रहा हूं कितना भी आप सर्कल डोल लीजिएगा जब exact condition निकल के आती है ना दोस्तों जब original answer की निकल के आती है ना देखिए कहने को कुछ भी कह ल ठीक है 115 ठीक है लेकिन जब exact condition निकल के आती है answer की के साथ जो official answer की होती है तब आप देखेंगे कि वो ratio थोड़े से घटते हैं बिल्कुल और वास्तिविक्ता कहीं और कुछ और होती है तो general category में अगर आपके 98 questions दोस्तों बिल्कुल ठीक हैं तो आप सुरक्षिद हैं आपक रूप से मिल जाएगी यहां पर एक चीज आप ज़रूर ध्यान लखेगा दोस्तों यह अनुमानित है यह कोई exact नहीं है मैंने प्रियास किया है आपको जो नजदीकी हो वहां तक ले जाने का तो इसमें दो अंक का दो से तीन अंक का ratio आप लेकर के चल सकते हैं यानि इतना up and down हो सकता है जनरल केटेगरी में 98 achieve परने वाले को मैं कहूंगा कि 100% उसकी seat जो है दोस्तों वो secure है कि अगर उसने मान लिजे 115 वाले 109 वाले 110 वाले अगर परने हैं तो वो जाड़ा से जाड़ा कितने होंगे 100 200 300 400 500 बहुत होता है दोस्तों बहुत होती है संक्या बहुत अ बात करें OBC केटेगरी की क्योंकि OBC वाले जनरल वालों की seat भी लेते हैं दोस्तों OBC वालों का जो cutoff है जो minimum मैं कहता हूं 94 से वो 94 अगर कोर्शन उनके बिल्कुल 100% exact है देखिए if and but नहीं अगर सही answer की से मिलाने के वाद उनके इतने कोर्शन है तो दोस्तों मैं कहूंगा कि उनके लिए पूरी उमीद है पूरी seat है उनके लिए तयार क्योंकि आप देखेगा यह चीज़े आपको मिलेगी हाँ मैंने जैसा कि आपको बताया है दो से तीन अंकों की up and down series आप इसको मान करके चल सकते हैं 94 पर मैं कहूंगा कि आप secure zone में है आप अराम से seat ले ले लें इसके बाद SC कैटेगरी में 90 प्लस पे आप देख लीजिए का selection होगा बंदों का selection मिलेगा बच्चों को seat मिलेगी उनकी job उनको चुरूर निश्यत रूप से मिल जाएगी और SC ST कैटेगरी में अगर बात करें तो दो तो 88 पर उनको selection मिल जाएगा अब यहीं पर अगर बात क कैटेगरी से रिलेटेड यह सीधे सीधे आपके यह कि जो अपनी अलग से दिया है एक कैटेगरी बन गई है तो उसमें दोस्तों 90 से 92 से 96 के बीच में cut-off जाने की पूरी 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 है यह मैंने आपको बता दिया दोस्तों कैटेगरी वाइस जनरल में अगर आपके 98 मा प्लस है तो आपको सीध मिस्षित रूप से मिल जाएगी ऐसी में 1990 यानि कि आप ध्यांड की यह पार बार जो मैं एक बार बोला हूं कि तो से 3 का तो आपको ध्यांड रखना होगा दोस्तों तो यहां पर आपको सीध मिलने के पूरे पूरे चांस है दोस्तों आप करता हूं दोस्तों आप मिस्षित रूप से सफर होंगे तो यह मैंने मिनिमाइजेशन वाला वीडियो आपको दिया है दोस्तों और मैं उम्मीद करता हूं कि आपका सेलेक्शन निस्षित रूप से इसमें हो जाएगा आपके सीधे कम पकी हो